राजपूतों की वीरता और क्षत्रिय धर्म परायणता की एक और सच्ची कहानी। उज्जैन के राजा जसवंत सिंह पंवार ही नहीं, उनके सैनिक भी शूरवीर योद्धा राजपूत थे। एक बार एक खबर आई कि मुगल सेना भारत में घुसने वाली है, तभी राजपूती सेना तैयार हो गई और निकल पड़ी देश और धर्म की रक्षा करने के लिए। मुगल सेना जानती थी कि अगर क्षत्रिय राजपूतों से टकराए तो बहुत कुछ खोना पड़ेगा, इसलिए मुल्लों ने एक तरीका निकाला जिससे युद्ध हो, लेकिन सेना से नहीं। शहादत खान ने राजा जसवंत सिंह से कहा कि एक वीर राजपूत सेना की तरफ से लड़ेगा और दूसरा हमारी तरफ से जो जीतेगा उसकी बात रहेगी। कि राजा जसवंत सिंह ने हां कर दी और कहा, पहले अपनी तरफ से वीर भेजो। खान ने सेना के सबसे ताकतवर आठ फीट लंबे योद्धा को भेजा। तब राजा जसवंत सिंह ने कुछ देर तक अपनी सेना की तरफ देखा तो खान बोला, क्या हुआ, डर गए क्या? तब राजा जसवंत सिंह ने जवाब दिया कि बट मैं किस वीर को चुनूं, मेरी सेना में सारे क्षत्रिय राजपूत वीर ही हैं। अगर किसी एक को चुना तो सेना में लड़ाई हो जाएगी कि मुझे क्यों नहीं चुना। राजा ने खान से कहा कि तू अपने आप चुन ले किसी को भी। तो उस कायर मुसलमान ने एक को चुना तो सेना में लड़ाई हो जाएगी कि मुझे क्यों नहीं चुना। राजा ने खान से कहा कि तू अपने आप चुन ले किसी को भी। तो उस कायर मुसलमान ने एक बूढ़ा राजपूत को चुना। जब वो बूढ़ा राजपूत सीना चौड़ा करके आगे लड़ने आता है। लड़ाई शुरू हुई। देखते देखते उस मुगल सैनिक ने राजपूत के पेट को भाले से चीर दिया और ऊपर उठा दिया। सब देखकर दंग रहा गए कि ये क्या हुआ। तभी राजा ने आदेश दिया कि काट दो इस सैनिक को। तभी उस भाले पर लटके राजपूत सैनिक ने तलवार निकाली और झट से उस मुल्ले का सिर काट डाला और भाले सहित सेना में आ खड़ा हुआ। सब उस राजपूत की वीरता तो देखकर दंग रहा गए और मुगल सैनिकों को वापस लौटना पड़ा। विजय या वीरगति। जय क्षात्र धर्म। ऐसी और कहानियां सुनने के लिए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। सहित सेना में आ खड़ा हुआ। सब उस राजपूत की वीरता तो देखकर दंग रहा गए और मुगल सैनिकों को वापस लौटना पड़ा। विजय या वीरगति। जय क्षात्र धर्म। ऐसी और कहानियां सुनने के लिए सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।